Hey hi guys, welcome back to my channel makeup shakeup. Hope you all are doing great. So आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ winter special wedding guest makeup look. देख सकते हो मेरा आई मेकअप बहुत ही ज़्यादा इजी होने के साथ साथ गॉर्जियस भी लग रहा है। सो, इस मेकअप में मैं आपको बताने वाली हूँ कि विंटर में आप किस तरह से अपना मेकअप डुई गॉर्जियस प्रिटी बना सकते हो। सो, अगर आप बिगनर्स हो तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। साथ ही साथ मैंने बहुत ही इजी टिप एंड ट्रिक के साथ आपको सारी चीज़ें समझाई है। सो स्टेप बाय स्टेप आप इस वीडियो को देखिए और साथ ही साथ आप इस तरह के मेकअप लुक को क्रिएट करिए। सो वीडियो स्टार्ट करने के पहले अगर आप मेरे चैनल में फर्स्ट टाइम आए हो तो मेक श्योर वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना तो बिल्कुल भी मत जाना। साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंचे। So without wasting much more time let get started. So सबसे पहले मैं अप्लाई करूंगी मॉइस्चराइज़र। अपनी स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज करना, प्रेप करना बहुत ही ज़्यादा मस्ट है इस विंटर टाइम में। सो, सबसे पहले आप मॉइस्चराइज़र अप्लाई करो, थोड़ा सा you know hydrating moisturiser apply करना, क्योंकि स्किन ना काफ़ी ज़्यादा खिंची खिंची से हो जाती है जब हम लोग फेस वॉश करते हैं ना जस्ट बाद में, उसके लिए हमें अच्छा सा मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना बहुत ज़रूरी होता है। नेक्स्ट मैं अप्लाई करूँगी ये रोज़ गोल्ड का फेशियल ऑयल। इसके टू टू थ्री ड्रॉप्स ही मेरे लिए इनफ हैं एंड ये हमारे फेस को बहुत ही अच्छे से हाइड्रेट करेगा एंड साथ ही साथ हमारा बेस भी बहुत ही ज़्यादा फ्लॉलेस एंड डुई भी बनाएगा। तो जस्ट मैंने इसके टू टू थ्री ड्रॉप ले लिया है और अपने फेस पर अच्छे से डैप कर लूँगी। सो गाइस देख सकते हो मेरा फेस बहुत ही अच्छे से हाइड्रेट हो गया है एंड ये रेडी है मेकअप करने के लिए, यानी कि बेस वगैरह अप्लाई करने के लिए। तो मैंने अच्छे से मॉइस्चराइज कर लिया है। तो गाइस इस चीज़ का आप अच्छे से ध्यान रखो कि जब भी आप विंटर पार्टी के लिए रेडी हो रहे हो ना, तो आप बहुत ही अच्छे से अपने फेस को हाइड्रेट करो, मॉइस्चराइज करो, then आप अपना फाउंडेशन या बेस अप्लाई करो। तो next I am using N Y Bae orange colour correcting face primer and ये मेरे फेस को करेक्ट भी करेगा, साथ साथ प्राइम भी करेगा, क्योंकि इसमें ये काफ़ी ऑरेंजिश कलर है तो मुझे अलग से कलर करेक्टर अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। और गाइस ये काफ़ी अफोर्डेबल है। इसको मैं अपने पूरे फेस पर you know फैला लूँगी, स्प्रेड कर लूँगी और मेरा फेस बहुत ही ज़्यादा you know smooth नज़र आ रहा है। सो, ये सारी चीज़ें अप्लाई करने के बाद मैं अप्लाई करूँगी ये स्विस ब्यूटी का ये स्ट्रॉब क्रीम एंड ये मेरे फेस को और भी ज़्यादा ग्लोई डुई बनाएगा। सो, इसके मैं थोड़ा सा इस इतना ले रही हूँ और इसमें कोई भी चंकी पार्टिकल्स नहीं है, सो ये अलग से भी नज़र नहीं आएगा।
फाउंडेशन के लिए मैं ऑलमोस्ट अपना फेवरेट फिट मी फाउंडेशन ले रही हूँ। एंड गाइस जैसा कि आप लोग जानते हो कि मैट फिनिश लुक देता है एंड मेरे पास कोई भी ऐसा फाउंडेशन नहीं है जो ऑयली हो। सो, मैं इसको एज अ थोड़ा सा ऑयल वगैरह ऐड करके बना लूँगी। तो थोड़ा सा एक से दो पंप ले लिया है और इसमें मैं ऐड करूँगी वन से टू ड्रॉप ये फेशियल ऑयल, जिससे मेरा ये फाउंडेशन डुई बन जाएगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप इस तरह का हैक ट्राई कर सकते हो। जस्ट वन ड्रॉप मैंने ऐड कर लिया है और अच्छे से मिक्स एंड मैच कर देना है। और एक ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से इसको ब्लेंड कर लूँगी। एंड गाइस मैं काफ़ी टाइम से सोच रही थी एक वीडियो बनाने के लिए मेकअप से रिलेटेड, बट यार कुछ ना कुछ ऐसा टाइम था, बिजी था शेड्यूल की हो नहीं पा रहा था। बट फाइनली आज मैंने ये वीडियो बनाई है और आई होप आपके लिए हेल्पफुल रहेगी बिकॉज विंटर टाइम है, ऐसे में पार्टी फंक्शन बहुत सारे लोगों को अटेंड करने होंगे और सीज़न भी चल रहा है वेडिंग का, सो दैट ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगी। और अगर आप बिगनर्स हो ना तो आपके लिए तो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है ये वीडियो। फॉर कंसीलर मैं यूज कर रही हूँ एले गर्ल का प्रो कंसीलर, जिसे मैं अपने आईलिड पर लगाऊंगी एंड अंडर आइज पर बेसिकली, और जहाँ पर थोड़े बहुत स्किन अनइवन है या फिर डार्क स्पॉट की प्रॉब्लम है वहाँ पर मैं इसको अप्लाई करूँगी। मैं लैक्मे के पाउडर के हेल्प से अपने फेस को सेट कर लूँगी, स्पेशली जहाँ पर मैंने कंसीलर अप्लाई किया है जस्ट वहाँ पर। नेक्स्ट मैं अप्लाई करूँगी एन वाई बे का कंटूर स्टिक। एंड गाइस सबसे पहले मैं अपना पूरा फेस कंप्लीट करूँगी, देन अपना आई मेकअप कंप्लीट करूँगी लास्ट में। और ये बहुत ही ज़्यादा छोटी स्टिक है बट काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है एंड बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है। एंड देन इसको मैं अप्लाई करूँगी जस्ट यहाँ पर, जहाँ से आपका ईयर स्टार्ट होता है ना, स्टार्टिंग पॉइंट से जस्ट इतना, अपनी आई कॉर्नर से यहाँ तक का।
सो गाइस क्रीमी प्रोडक्ट जो होते हैं हमारे ना बहुत ही ईजिली ब्लेंड होते हैं। एंड गाइस देख सकते हो बिल्कुल भी ये मेरे फेस को ड्राई नहीं बना रहा है because ये क्रीमी था। अगर इसकी जगह मैं पाउडरी वाले प्रोडक्ट यूज करती ना तो मेरा फेस बहुत ही ज़्यादा ड्राई नज़र आने लगता। सो, आप कोशिश करना कि विंटर टाइम में मोस्टली प्रोडक्ट जो है ना वो आप क्रीमी यूज करो और पाउडरी फॉर्म वाले प्रोडक्ट को अवॉइड करो। सो, इसके बाद मैं अप्लाई करूँगी ब्लश। फॉर ब्लश मैं ले, ले रही हूँ पर्पल की ये लिपस्टिक और ये बहुत ही लाइट कलर का पिंक शेड है because मेरे पास ना लिक्विड फॉर्म में ब्लश नहीं था। सो मैं ये मोस्टली अप्लाई करती हूँ एज अ ब्लश। सो इसको भी मैं अप्लाई कर लेती हूँ। तो आप इस तरह के हैक ट्राई कर सकते हो अगर आपके पास क्रीमी ब्लश नहीं है। सो आप लिपस्टिक को भी एज अ ब्लश अप्लाई कर लो, बहुत ही अच्छे से वर्क करेगी। सो गाइस देख सकते हो बहुत ही natural pink you know add हो चुका है कलर मेरे चीक्स बोन पर। अब नेक्स्ट मैं अप्लाई करूँगी हाईलाइटर, बट मैं सोच रही हूँ हाईलाइटर के पहले मैं अपना आई मेकअप कंप्लीट कर लेती हूँ because मुझे आईब्रोज के नीचे भी हाईलाइटर अप्लाई करना होगा, आई के कॉर्नर पर भी। सो, इसके पहले मैं अपना आई मेकअप कंप्लीट करती हूँ, then last में सारी चीज़ें एक साथ कंप्लीट करूँगी। सो आई मेकअप बहुत ही ईजी सिंपल होगा बट बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव होने वाला है, क्योंकि अगर बिगनर्स है तो उनके लिए प्रॉब्लम होती है आई मेकअप, क्योंकि बेस मेकअप तो जैसे तैसे हो जाता है बट आई मेकअप में ना थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आती है because हमारी ड्रेसिंग के अकॉर्डिंग हमको आई मेकअप करना होता है। और ये जो मैंने पिंक एंड वाइट कलर की ड्रेस पहनी है ना, ये बहुत ही ज़्यादा बेसिक है, यानी कि आप नॉर्मली सूट, साड़ी, लहंगा वगैरह पिंक कलर होता ही है, तो आप ये आई मेकअप उस लुक के साथ इजीली क्रिएट कर सकते हो। अपना फेवरेट आई स्किन का आई शेडो पैलेट ले रही हूँ और इसमें से पिक करूँगी पिंक कलर का शेड जो कि बहुत ही नेचुरल है, लाइट कलर है एंड इसे मैं पूरी अपनी आईलिड पर अप्लाई करूँगी। और जब भी आप आईलिड पर अप्लाई करो तो कोई भी नेचुरल कलर का आई शेडो पहले अप्लाई करो और इजीली ब्लेंड कर दो। देख सकते हो पिंक कलर बहुत ही अच्छे से ब्लेंड होगा। इसको मैंने अपनी जस्ट क्रीज लाइन के ऊपर हल्के से ब्लेंड किया है। सो ये बहुत ही नेचुरल कलर है। सो इसके बाद मैं अप्लाई करूंगी एक ये पर्पल कलर का शेड है और इसे मैं जस्ट यहाँ पर क्रीज लाइन में ही इसको ब्लेंड करना है। गाइस पर्पल आई शेडो मैंने अपनी क्रीज लाइन पर अप्लाई किया। नेक्स्ट मैं ले, मैंने सेम कंसीलर लिया है और यहाँ पर मैं एक कट क्रीज बना रही हूँ। कट क्रीज क्या मीन्स फुल क्रीज ही समझ लीजिए। जस्ट आप इस तरह से कट क्रीज बना लेना।
मैं अप्लाई करूँगी ये वाला सिमर शेड जो कि पिंक एंड मैरून कलर का मिक्सचर है। एंड गाइस ये बहुत ही ज़्यादा प्रीटी कलर है। You can see बहुत ही अच्छे से ये आएगा। I think ये इस लुक के साथ परफेक्टली जाएगा। तो जस्ट मैंने इसको फिंगर में ले लिया है और इसको मैं अप्लाई करूँगी जहाँ पर मैंने कट क्रीज बनाई थी जस्ट वहाँ पर। सो गाइस देख सकते हो मेरा आई मेकअप बहुत ही ज़्यादा प्रीटी लग रहा है। एंड गाइस सीरियसली बताऊँ ना तो ओवरऑल लुक में अगर आपका आई मेकअप बहुत ही बेस्ट होता है ना तो अगर थोड़ी बहुत खामियां होती है आपके बेस में या फिर फेस मेकअप में तो वो सारी छुप जाती हैं आपके आई मेकअप में। और ये मेकअप मुझे बहुत ही ज़्यादा प्रीटी लग रहा है सीरियसली गाइस, और बहुत ही ज़्यादा सिंपल भी है जैसा कि आप लोगों ने देखा। आईलाइनर की मैं बहुत ही पतली सी लाइन ड्रॉ करने वाली हूँ because uh, मैं यहाँ पर फॉल्सीज लगाने वाली हूँ एंड मुझे बहुत ही पतला सा ही आईलाइनर बेटर लगेगा because मैं अप्लाई करूँगी ब्लैक काजल, क्योंकि मेरे अंडर आइज में ऑलरेडी काजल अप्लाई हुआ है, थोड़ा बहुत निकला है क्योंकि आज मैंने अप्लाई किया था पूरी तरह से निकला नहीं है। तो पहले मैंने सोचा था कि नीचे वाइट काजल अप्लाई करूँगी जो कि काफ़ी परफेक्ट लगता, बट यार ये ऑलरेडी अप्लाई है तो नहीं हटा सकती। तो मैंने यहाँ पर लिया है ये मेबलिन का आईलाइनर और जस्ट मैं इसकी पतली सी लाइन ड्रॉ करूँगी। मैं यहाँ पर वेट एंड वाइल्ड की आईब्रो पेंसिल ले रही हूँ और देख सकते हो गाइस ये बिल्कुल छोटा सा हो गया है और काफ़ी मैंने यूज कर लिया है। सो, इससे मैं सबसे पहले अपनी आईब्रो को शेप दूंगी। प्लम का काजल, इसे मैं अपनी लोअर लाइन पर टाइट लाइन करूंगी अच्छे से। मार्स का मस्कारा ये लोअर लैसेस पर अप्लाई करूंगी और अपर लैसेस पर नहीं अप्लाई करूंगी because मैं वहां पर फॉल्सीज अप्लाई करूँ, सो that now मैं अप्लाई कर रही हूँ फॉल्सीज और अच्छे से ग्लू you know इसमें ड्राई हो गया है, चिपक जाएगी अच्छे से। सो फाइनली बारी आती है हमारे हाइलाइटर की, तो मैं यहाँ पर शुगर का लिक्विड हाइलाइटर अप्लाई करूँगी। सो फाइनली मैं अप्लाई करने वाली हूँ लिपस्टिक। लिपस्टिक के लिए मैं ले रही हूँ Maybelline sensational liquid matte. And guys ये लिप सेट काफ़ी हद तक जा रहा है इस मेकअप लुक के साथ में। सो फाइनली मेकअप तो पूरा हो गया है, बट बारी आती है हमारे हेयर स्टाइल की, थोड़ी बहुत ज्वेलरी वगैरह वियर करूंगी। सो मिलती हूँ आपसे मैं फाइनल लुक के साथ में।
So guys this is my final and finish look जिसे मैंने झुमके और छोटी सी बिंदी के साथ कंप्लीट किया है। ओवरऑल लुक बहुत ही सिंपल, प्रीटी एंड गॉर्जियस लग रहा है, जो कि आप किसी भी पार्टी, फंक्शन, वेडिंग में इजीली क्रिएट कर सकते हो। और इस विंटर स्पेशल मैंने बहुत ही इजी टिप एंड ट्रिक भी आपके साथ शेयर किया है। सो गाइस, अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल हो तो मेक श्योर वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलना। सो, मिलते हैं किसी अदर वीडियो के साथ में। Till then take care, bye bye.